Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथमेटिक्स का Lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हमारे एट स्टैंडर्ड के लिए मैथ सब्जेक्ट का जो हमने चैप्टर की शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 1 rational and irrational number. तो आज हम इसका लेक्चर नंबर 7 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आप लोग जो न्यू बच्चे हैं वो ये सोच रहे होंगे कि सर अचानक से ये लेक्चर्स क्यों लेकर आ रहे हैं, क्योंकि हमारा सिलेबस ऑलरेडी मैथ्स का कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे एक छोटा सा मैं बताना चाहूंगा कि शायद बहुत कम लोग जानते हैं कि यार जब मैंने प्लेलिस्ट को चेक किया दोबारा से, ठीक है ना, बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे मुझे बीच में, मैंने देखा था कि सर एक एक लेक्चर कभी कुछ कुछ चैप्टर्स में से मिसिंग है, मतलब वो शायद डिलीट हो गए हैं गलती से या फिर वो मिसिंग है। तो मैंने देखा कि यार वाकई में कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं, ज़्यादा नहीं है, थोड़े बहुत चैप्टर्स है, दो चार चैप्टर्स ऐसे हैं जिसमें एक या फिर दो लेक्चर्स जो है मिसिंग रह गए, यानी कि हमने नहीं डाले हैं वहां पे या फिर रह गए हैं, वो गलती से डिलीट हो चुके हैं, ठीक है। तो वो चीज़ को भरपाई करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, दोबारा से न्यू तरीके से वीडियो बना रहे हैं। जो चीज मिसिंग है खाली वही, बाकी सब चीज पहले जैसा ही है, बाकी हर चीज पहले जैसा प्रेजेंट है। प्लेलिस्ट के अंदर आप चेक कर सकते हो और प्लेलिस्ट भी टाइम टू टाइम अपडेट होता रहता है, तो आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप जरूर से कर लोगे। बाकी हर स्टैंडर्ड के लिए हर सब्जेक्ट अवेलेबल है, तो वो भी आप देख सकते हो जाके, ठीक है। तो चलिए आज के इस लेक्चर है लेक्चर नंबर 7 और इरेशनल और rational numbers के बारे में बात करेंगे। तो आज क्या पढ़ने वाले हैं, तो बेसिकली आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक छोटा सा प्रैक्टिस सेट जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 1.4। इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। क्या है ये प्रैक्टिस सेट नंबर 1.4। तो अगर हम प्रैक्टिस सेट नंबर 1.4 की बात करें तो इसमें पूछा क्या है, बहुत सारे अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस, जैसे कि आपने देखा होगा कि हमने आपको किस तरह इसके पहले का जो लेक्चर है जाके चेकआउट कर लेना, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसके पहले का जो लेक्चर है लेक्चर नंबर 6, ठीक है, लेक्चर नंबर जो 6 था उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि कैसे आप एक Irrational नंबर जो कि होता है रूट टू, तो कैसे आप रूट टू को एक नंबर लाइन में, जैसे कि आपको याद होगा कि एक नंबर लाइन होता है, ठीक है ना, 0 1, ठीक है ना, 2, तो एक रूट टू को आप किस तरह से, जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, ठीक है ना, किस तरह से आप नंबर लाइन में दिखा सकते हो। ये जो पॉइंट था वो रूट टू था, मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। तो आपको बताया था कि नंबर लाइन पे कैसे रूट टू को आप शो कर सकते हो। उसी प्रकार ये प्रैक्टिस सेट के अंदर आपको 2 से 3 चीज पूछा हुआ है। एक तो आपने रूट टू तो पढ़ लिया जो हमने प्रीवियस लेक्चर में बता दिया था। आज हम लोग पढ़ेंगे कि रूट थ्री को कैसे मैं नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकता हूं, वो आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा, बहुत ही सिंपल है। और एक और बताऊंगा दूसरा क्वेश्चन में कि रूट फाइव को कैसे हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, ये दो चीज बताऊंगा। और एक और है यहाँ पे रूट सेवन का भी पूछा हुआ है, लेकिन जो रूट सेवन है ना, मैं चाहता हूं कि आप लोग होमवर्क के तौर पे ले लो, ठीक है। दो चीज मैं बताऊंगा, सेम उसी प्रकार रूट सेवन का भी करना होगा, तो वो आप लोग होमवर्क के तौर पे ले लेना। लेकिन ये दो चीज आज मैं कराऊंगा, तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देख लो दोस्तों, क्योंकि आज जो चीज पढ़ने वाले हैं बहुत ही मजेदार चीज होने वाला है, तो अच्छे से देख लेना दोस्तों, ठीक है। चलें आगे बढ़े। पहला क्वेश्चन शो that, पहला क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन लिख रहा हूं यहां पे, show show that root three on नंबर लाइन। रूट थ्री को हम किस प्रकार नंबर लाइन पे दिखा सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर लाइन पे दिखाने के लिए आपको एक नंबर लाइन को ड्रॉ करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, एक नंबर लाइन को यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से आपको एक नंबर लाइन ड्रॉ करना है। सबसे पहले बीच का पॉइंट ले लो जीरो, सभी जानते हैं ये जीरो ले लो, यहाँ पे कहीं पे वन ले लो, यहाँ पे कहीं पे टू ले लो, थ्री ले लो, ऐसा नंबर लाइन होते हैं। यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा, कोई परेशानी आपको नहीं है। ऐसे नंबर लाइन होता है एक्स एक्सिस का, ये आपने ले लिया। अब आपको बनाना क्या है, रूट थ्री बनाना है। तो आपको एक चीज याद होगा कि रूट थ्री बनाने के पहले हमने जब रूट टू बनाया था तो रूट टू में एक पॉइंट हमको मिल गया था जो कि वन के थोड़े से बाद में था, ठीक है, वन के थोड़े से बाद में था, और वो पॉइंट का नाम हमने रखा था दोस्तों क्यू पॉइंट। एंड वो क्यू पॉइंट का जो वैल्यू था, जो क्यू पॉइंट का जो वैल्यू था वो क्या था, रूट टू था। यानी कि अगर ये पॉइंट को मैं क्या मानता हूं, ओ पॉइंट मानता हूं, समझ लो क्या पॉइंट मानता हूं, ओ पॉइंट। ये तो आपका जीरो है, ये आपका जीरो है, तो ये जीरो है, ये ओ पॉइंट है। तो ओ से लेके क्यू तक का जो डिस्टेंस हो जाएगा, ओ से लेके क्यू तक का जो डिस्टेंस हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, रूट टू। और ये हमको कहां से मिला है, ये हमने पहले से ही सॉल्व करके रखा हुआ है कि जब हमने रूट टू का नंबर लाइन ड्रॉ किया था तो हमें मिल चुका था वो चीज, उसी को आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो ओ से लेके क्यू तक का डिस्टेंस जो है वो रूट टू है, हमें पता है कि इतना डिस्टेंस रूट टू है। अब मुझे क्या करना है, ये क्यू पॉइंट पे आप क्या करो, एक स्केल ले लो और स्केल से बराबर वन सेंटीमीटर का जो है एक लाइन ड्रॉ कर लो। स्केल से क्या करोगे, वन सेंटीमीटर का एक लाइन जो है उसको आप ड्रॉ कर लोगे। अब ये जब, जब लाइन वन सेंटीमीटर का आप ड्रॉ कर लोगे, इसको एक नाम दे दो, मैं समझ लो मैंने इसको नाम दे दिया आर पॉइंट। मैंने क्या पॉइंट नाम दे दिया इसको, आर जो है इसका नाम दे दिया। अब क्या करना है आपको, ये जो ओ पॉइंट है और ये आर पॉइंट है, इसको with the help of scale एकदम स्ट्रेट में क्या करना है, ज्वाइन कर देना है स्ट्रेट में, ठीक है ना। जैसे मैंने हाथ से किया है तो थोड़ा वो टेढ़ा हो जाएगा, लेकिन आप स्केल से ड्रॉ कर लेना एकदम सेम। तो आपको एक ट्रायंगल बनता हुआ नजर आएगा, एक ट्रायंगल दिख जाएगा। और ये जो क्यू पॉइंट है, ये जब स्ट्रेट आर की तरफ गया था तो ये एक एंगल बनाएगा जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर एंगल, यानी 90 डिग्री। यानी कि इन शॉर्ट यहां पे अगर मैं एक चीज लिखने की कोशिश करूं कि यहां पे एक ट्रायंगल बन जाएगा, क्या बन जाएगा, इन ट्रायंगल, क्या नाम है, ओ क्यू आर। ये क्यू पॉइंट है ना, ये पॉइंट का नाम क्या है, क्यू पॉइंट। तो ये ओ क्यू आर, तो एक ट्रायंगल बन गया हमारा ओ क्यू आर, क्या बन गया, इन ट्रायंगल ओ क्यू आर। और इसमें एंगल जो क्यू है, एंगल जो क्यू है वो क्या है दोस्तों, 90 डिग्री है। और आप सभी जानते हैं कि जब भी कोई एंगल 90 डिग्री बनता है तो वो क्या होता है, उसको क्या हम लोग कर सकते हैं, हम लोग पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं लिखूंगा यहां पे by applying, by applying Pytha theorem, Pythagoras, ठीक है ना, पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है, पूरा नहीं लिख पाया, आप समझ जाना, बाय अप्लाइंग पाइथागोरस थ्योरम। अब पाइथागोरस थ्योरम आप अप्लाई करोगे तो आपको पता है पाइथागोरस थ्योरम होता क्या है, हाइपोटेनस का square is equal to sum of the side square. ये तो आप जानते हो यार, अभी इतने एट में आ गए, ए, मतलब ये चीज तो आप जानते ही हो। तो पाइथागोरस थ्योरम में क्या होता है कि जो हाइपोटेनस होता है, ये हाइपोटेनस है ओ आर, कैसे पता चला हाइपोटेनस, 90 के, ये जो 90 एंगल है ना, ये वाला 90 एंगल के अपोजिट में जो भी साइड होता है वो हाइपोटेनस होता है। तो हाइपोटेनस कौन है, ओ आर, यानी कि ये क्या हो जाएगा, ओ आर का स्क्वायर इज इक्वल टू जो बचे हुए दोनों साइड है इसको प्लस कर दो, यानी ओ क्यू का स्क्वायर प्लस ये क्या है, क्यू आर, क्यू आर का स्क्वायर। अब जो भी वैल्यू है मेरे पास वो डाल सकता हूं। हमने इस चीज को माना हुआ है ओ क्यू रूट टू है, ओ क्यू का वैल्यू रूट टू है, लेकिन ये क्यू आर जो हमने ड्रॉ किया, ये हमने बोल के किया ना कि क्यू आर कितना था, क्यू आर हमारे पास वन यूनिट था, <coughs> वन सेंटीमीटर था, वन यूनिट, ठीक है ना। तो क्यू आर हमारा वन था, तो हमें पता है कि ओ क्यू का जो वैल्यू है वो क्या है दोस्तों, रूट टू, और इसका क्या करना है हमें, स्क्वायर प्लस, और ये क्यू आर का वैल्यू कितना है हमने लिया है वन सेंटीमीटर, यानी वन का स्क्वायर। अब इसको आप सॉल्व करोगे तो आपका आ जाएगा दोस्तों रूट टू का स्क्वायर यानी हो जाएगा टू प्लस वन का स्क्वायर वन, यानी कि यहां पे मैं लिखता हूं तो ये ओ आर का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा थ्री, और ओ आर का वैल्यू निकालोगे तो ये चला जाएगा अंडर रूट में, स्क्वायर रूट ऑफ थ्री बन जाएगा, यानी कि आप लोग का ओ आर का वैल्यू कितना आ गया, unit, root three, root three unit आ गया। समझ में आ रहा है? इसको अच्छे से बॉक्स कर लेता हूं, समझ में आ रहा होगा। तो ओ आर का जो वैल्यू मिला है हमें वो क्या मिला है, रूट थ्री यूनिट, यानी कि ये जो ओ आर है इसका वैल्यू कितना है, रूट थ्री, रूट थ्री है। लेकिन हमको क्या करना है, ये जो रूट थ्री आया ना, ये हमने रूट थ्री निकाल लिया, लेकिन ये जो रूट थ्री आया इसको हमारे नंबर लाइन पे दिखाना है, कहां पे आएगा, नंबर लाइन पे कहां पे आएगा। तो अब आपको क्या करना है अगले स्टेप में, ये ओ पे अपना कंपास रखना है। आपको पता है ना कंपास होता है, वो राउंडर जिसको बोलते हैं, जिसमें पेंसिल लगती है एक साइड से, ठीक है। तो यहाँ पे कंपास रखना है और ये आर तक का डिस्टेंस लेना है। कितना डिस्टेंस लोगे, ओ से ओ पे पॉइंट रखोगे और आर तक का डिस्टेंस लेना है, और आर को लेके ऐसा एक आर्क मार देना है, ठीक है ना। एक आर्क को, एक आर्क को क्या करना है आपको, ये ओ पे ऐसा रखोगे और यहां से लेके ऐसा आर्क मारोगे। तो जब आर्क मारोगे तो ये कैसा नजर आएगा, इस प्रकार ऐसा नजर आएगा, नीचे तक आएगा। तो जहां तक वो नीचे तक आया, ये पॉइंट जो आपको मिलेगा वही पॉइंट आपका रहेगा दोस्तों, क्या, रूट थ्री वाला पॉइंट। यानी कि ये पॉइंट को एक नाम दे दो, समझ लो मैंने नाम दे दिया सी पॉइंट, मैंने एक नाम दे दिया सी पॉइंट, एंड वही सी पॉइंट कहलाएगा रूट थ्री। तो आपको क्या पूछा था क्वेश्चन में कि show that root three on number line, तो रूट थ्री आ गया ना, ये जो पॉइंट आपको मिला है सी पॉइंट जिसको बोल रहे हैं, उसका वैल्यू क्या है, रूट थ्री है। तो इसके पहले क्या था, इसके पहले ये जो क्यू पॉइंट था ये रूट टू वाला पॉइंट था, बराबर ना, ये रूट टू वाला पॉइंट था। अब यहाँ पे क्या सी पॉइंट पे क्या मिल गया, रूट थ्री वाला मिल गया। फिर उसके आगे क्या मिलेगा, रूट फाइव मिलेगा, रूट सिक्स मिलेगा, रूट सेवन मिलेगा। इस प्रकार आपको आगे आगे जब जाओगे तो ऐसा मिलता रहेगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा कितना ईजी था रूट थ्री को नंबर लाइन में ड्रॉ करना। समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जैसे मैंने बोला कि दो क्वेश्चन मुझे आज कराना है, एक तो रूट थ्री नंबर लाइन पे कैसे ड्रॉ करते हैं वो बताऊंगा, एंड दूसरा जो है रूट फाइव को आप कैसे ड्रॉ कर सकते हो, रूट फाइव को कैसे आप ड्रॉ कर सकते हो ये मैं आपको बताऊंगा। क्लियर है? क्लियर है? तो चलो आगे बढ़े। चलो ओके, अब मैं क्या करता हूं, रफ कर लेता हूं इसको। अब यहां पे मैं बताऊंगा आपको कि रूट फाइव को कैसे ड्रॉ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, यहां पे मैं चेंज करता हूं, ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू, और यहां पे मैं लिखता हूं कि रूट फाइव को आपको नंबर लाइन पे क्या करना है, रिप्रेजेंट करना है। रूट फाइव को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। चले देखो अभी ध्यान से, इसको मैं रफ कर लेता हूँ, फिर से नया एक नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे और इसको आप नोटबुक में नोट डाउन कर सकते हो दोस्तों, ठीक है ना। वीडियो को पॉज करके थोड़ा पीछे ले लेना और नोट डाउन कर लेना, ठीक है ना। अब मैं एक अच्छे से क्या करता हूँ, एक नंबर लाइन ड्रॉ करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे करता हूँ, चलो वापस से सेम उसी प्रकार एक नंबर लाइन को ड्रॉ करेंगे हम लोग, ठीक है। एक बीच का पॉइंट ले लूँगा, this is this point is called zero point, यहाँ पे वन आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, वन टू थ्री ले लिया। अब यहाँ पे सेम उसका उल्टा, that is minus one minus two minus three, जितना भी आपको लेना है ले सकते हो, ठीक है। ये हो गया। अब नेक्स्ट क्या करोगे, आपको अभी ड्रॉ करना है रूट फाइव। तो सबसे पहले आप दिमाग थोड़ा सा लगाओ, आपका थोड़ा सा दिमाग इसमें लॉजिकल थिंकिंग लगता है, लोग गलतियां कर देते हैं इसी चीज में। आपको पता है दोस्तों कि रूट फाइव के पहले रूट फोर आता है और रूट फोर का वैल्यू जो होता है वो टू होता है, और रूट फोर से ज्यादा रूट फाइव होता है, यानी कि लगभग टू के आगे, ये जो टू पॉइंट है इसके आगे ही हमारा कहीं पे तो बनेगा, यानी कि ये जो टू है ये हमें काम आएगा। समझ में आ रहा है? जैसे हम लोग का रूट थ्री ड्रॉ करने के लिए इसके पहले का वैल्यू काम आया था रूट टू, वैसे ये रूट फाइव को ड्रॉ करने के लिए इसके पहले का वैल्यू काम आएगा यानी रूट फोर, और रूट फोर का जो वैल्यू होता है वो टू होता है, यानी ये टू हमें काम आएगा। समझ में आ रहा है? ये लॉजिकल थिंकिंग है बस, और कुछ नहीं सोचना है कि क्या हमें काम आने वाला है डायग्राम को ड्रॉ करने के लिए, नंबर लाइन को ड्रॉ करने के लिए। तो रूट फाइव को ड्रॉ करने के लिए इसके पहले का रूट फोर काम आएगा, यानी टू काम आएगा, ठीक है ना। तो अब टू काम आएगा तो मैं क्या देता हूं, सबसे पहले सेम वही चीज कि ये जो पॉइंट है इसको मैं नाम ले लेता हूं मैं ओ, इसको नाम मैं क्या देता हूं ओ, ये आपका जीरो है, मेरा एक्चुअली जीरो और ओ सेम दिखता है <laughs> ये जीरो है, ये ओ है, ठीक है। और ये जो टू पॉइंट जो मैंने लिखा है इसको मैं नाम दे देता हूं क्यू पॉइंट, ठीक है, इसका नाम मैं देता हूं क्यू पॉइंट। अब क्या करना है, सेम उसी प्रकार आपको ये क्यू पॉइंट से वन सेंटीमीटर का एक लाइन को ड्रॉ करना है ऊपर स्ट्रेट परपेंडिकुलर, और ये इस चीज को आपको नाम दे देना है आर पॉइंट, या फिर जो भी आप दे सकते हो X Y Z P Q R, जो भी आपको मर्जी आपको अच्छा लगे नाम दे देना है। और ये पॉइंट को और ये पॉइंट को आपस में आपको with the help of scale एकदम स्ट्रेट ड्रॉ कर देना है, मतलब एकदम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना है। जब क्या दिखेगा वो एक ट्रायंगल जैसा दिखेगा, और ये जो रहेगा नाइंटी डिग्री बनेगा। फिर से सेम वही चीज करना है आपको, बस फर्क क्या है यहाँ पे कि आपको एक चीज पता है कि ओ से लेके क्यू तक का डिस्टेंस कितना है, इस बार ओ से लेके क्यू तक का डिस्टेंस इस बार कितना है वन टू, तो टू है ना। ओ से लेके क्यू तक का डिस्टेंस कितना है टू है। आपने क्यू और आर जो लिया है उसका डिस्टेंस कितना है वन, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। और आपको ये ओ आर जो है नहीं पता है, तो मैं निकाल सकता हूं ओ आर कैसे, अगर आप ध्यान दो यहां पे तो ये एक ट्रायंगल बन गया, तो मैं ऐसा लिख सकता हूं इन ट्रायंगल, क्या नाम है ओ क्यू आर, एक ट्रायंगल है जिसका नाम है दोस्तों, क्या नाम है ट्रायंगल का ओ क्यू आर, एक ट्रायंगल है ओ क्यू आर। अब यहां पे जो एंगल क्यू है, ये जो क्यू दिख रहा है आपको, ये क्यू कितना है 90 डिग्री है, तो angle Q is 90 degree. Therefore हम लोग क्या लगा सकते हैं, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। क्या लगा सकते हैं हम लोग? पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं। क्या होता है Pythagoras theorem? That is hypotenuse का square is equal to sum of the side square. तो हाइपोटेनियस कौन है? 90 के अपोजिट, यानी हाइपोटेनियस ये वाला साइड हाइपोटेनियस है जिसका नाम है OR, यानी कि OR का स्क्वायर इज इक्वल टू ये वाले साइड का स्क्वायर यानी OQ का स्क्वायर प्लस ये वाले साइड का स्क्वायर यानी QR का स्क्वायर। समझ में आ रहा है? अब इसमें वैल्यू डाल दो बस। OR हमें निकालना है तो OR का स्क्वायर वैसे ही रहेगा, OQ का वैल्यू पता है, OQ का वैल्यू कितना है हमारे पास 2 है ना, तो ले लिया 2 इसका स्क्वायर प्लस QR कितना हमने माना है, QR हमने माना है 1, तो 1 का स्क्वायर। ठीक है, सॉल्व कर लो इसको। तो OR का square is equal to two square होता है 4 प्लस 1 का स्क्वायर होता है 1, तो हमारा कितना आएगा यहाँ पे, OR का स्क्वायर आ जाएगा 4 प्लस 1 यानी 5। OR का स्क्वायर कितना आया, 5 आया, लेकिन हमें सिर्फ OR चाहिए तो OR is equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट में चले जाएगा 5। तो OR का वैल्यू कितना आ गया, <clears throat> अंडर रूट ऑफ 5, यानी ये OR का जो वैल्यू है वो आ गया अंडर रूट ऑफ 5। लेकिन यही अंडर रूट ऑफ 5 जो OR का जो वैल्यू आया, इसको आपको क्या करना है, नंबर लाइन पे शो करना है। तो नंबर लाइन में शो करने के लिए सेम आपको क्या करना है, कंपास ले लेना है, ओ पॉइंट पे रखना है, कहां तक का डिस्टेंस लेना है, आर तक का, पूरा पूरा यहां से लेके रखोगे और आर तक का डिस्टेंस लोगे और यहां से एक आर्क लाइन पे कट मारोगे। तो जैसे आप आर्क पे से, वो कंपास है आपका ना, पूरा यहाँ पे टच हुआ होगा यहाँ तक, ये कंपास जो है आप ऐसा यहाँ पे कट मारोगे तो यहाँ पे जहाँ पे कट होगा वो नंबर लाइन पे, वो जो पॉइंट मिलेगा वो एक पॉइंट का नाम दे देना, जैसे कि सी पॉइंट दे देना, आपकी जो भी मर्जी है वो दे देना, और यही जो वैल्यू रहेगा दोस्तों वही रहेगा आपका रूट फाइव। समझ में आ रहा है? बहुत ही सिंपल था ये, बहुत ही ज्यादा सिंपल। अगर आप देखोगे ध्यान लगा के तो यही था हमारा आंसर, और उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा किस प्रकार आप कोई भी नंबर, Irrational नंबर ऑब्वियसली, क्योंकि चैप्टर का नाम में भी Irrational नंबर है, तो ये सब जो नंबर्स होते हैं वो नंबर लाइन पे Irrational Numbers को ही ड्रॉ करने के लिए पूछता है। Usually root two, root three, root five, root seven ऐसा पूछता है। तो अगला भी जो क्वेश्चन है, ठीक है, थर्ड क्वेश्चन जो है आपके लिए मैं होमवर्क दे रहा हूँ। Third question is your homework, आपको ड्रॉ करना है रूट सेवन को, तो फटाफट से ड्रॉ कर लेना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको आया कि नहीं आया, जरूर से करना, बहुत ही ईजी है। ठीक है, तो बस आज के लिए ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है और उम्मीद करता हूं कि हर तरीके से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि आपको ये चीज़ कैसे ड्रॉ करना है। क्लियर? तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.